Hello friends, मैं हूं दीपक शर्मा, आप सबको अपने Electrical Duniya चैनल पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे MLDB क्या होता है, कैसे इसका वायरिंग किया जाता है। MLDB को ही DP भी बोला जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन पावर। ठीक है दोस्तों, इसको क्या है, बहुत ही आसान है, आपको रट्टा नहीं मारना है, इसको कंसेप्ट को समझना है। हमारा वीडियो का मोटिव भी यही रहता है कि आपको कंसेप्ट को समझाना ताकि रट्टा नहीं मरवाना। ठीक है दोस्तों, MLDB के लिए हमारा सबसे पहले होता है इनकमिंग, मतलब थ्री फेज होना चाहिए। अगर सिंगल फेज है तो सिंगल फेज, अगर थ्री फेज है तो थ्री फेज। यानी कि हमारा मेन क्या है कि इनकमिंग, इनकमर कहाँ से है और कहाँ जा रहा है, ये हमारा है। ठीक है, जैसे मैं आपको ये दिख रहा है MCB, हम अभी पांच MCB लगाए, कुछ नीचे टर्मिनल्स है। यहाँ पे जो है ये हमारा कुछ आर वाई बी बी, कुछ आप बहुत सारे टर्मिनल्स दिख रहे हैं। पर देखिए इनकमर जो है यहाँ पे मैं कनेक्ट नहीं किया हूँ, वो हमारा क्या है, इनकमर है। मेन इनकमर जो है वो क्या है, जो कनेक्ट नहीं किया हूँ। अब इसमें मैं कनेक्ट करूँगा। अब देखिए इस टर्मिनल्स को भी लगाने का तरीका होता है, अगर आपको नहीं पता होगा तो इस वीडियो में आपको पता हो जाएगा कि टर्मिनल्स को किस डायरेक्शन में कैसे लगाया जाता है। क्योंकि सब देखते हैं कि ये एक आप देख रहे हैं कि एक साइड से ओपन और एक साइड से ये क्लोज है, मतलब इंसुलेशन है एक साइड से और एक साइड से नहीं है। तो इसको कैसे लगाना है और लगाने का इजी तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। तो जो हमारा टर्मिनल्स है इस डायरेक्शन में रख लेंगे कि मतलब एक के ऊपर एक हो, मतलब एक ही डायरेक्शन में सारा जो आपको ओपन साइड का दिख रहा है वो एक ही डायरेक्शन में हो, क्योंकि एक दूसरे से क्या होता है इंसुलेशन बन जाता है, जिससे सप्लाई अपने को फॉल्ट आउट होने के नहीं चांसेस रहेगा। इसको लगाने की ये है कि आप जैसे देख रहे हैं ये क्या है, ग्रिप जो बना हुआ है पकड़ने का, वो एक साइड में आ जाएगा, आपको दिख जाएगा। और लगाने का तरीका क्या है कि आपको क्या है ना, सबसे पहले ऊपर थोड़ा सा लगा देंगे, नीचे का पॉइंट फंसेगा और ऊपर का पॉइंट जो है हम लोग जो सी चैनल है हमारा उसमें हम लोग लगा देंगे, जो MCB चैनल बोलते हैं इसको, उस चीज़ों में इसको लगा देंगे। जो ऊपर वाला पॉइंट है ये ध्यान देखिए, और नीचे का थ्री प्रेस करना, वो ऊपर वाला मैंने क्या किया थोड़ा सा आपको पहले फंसाया और नीचे वाले के लिए जैसे ही पूरा फंस जाएगा नीचे से थोड़ा सा आप प्रेस करेंगे ना एक बार तो थोड़ा सा ही तुरंत बैठ जाएगा। देख रहे हैं आसानी से एकदम बैठ गया। ऐसे ही जितना भी है सब लगाया गया। आप इसको एक के बाद एक लगा सकते हैं, एकदम आराम से प्रेम लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और कितना भी निकालिएगा ये नहीं निकलेगा। आप टर्मिनल्स लगाने के लिए तो देख लिए। अब क्या है इसका जो इनकमर कैसे दिया गया है, कैसे इसका दूसरे MCB में दे रहा है सप्लाई, वो देखना जरूरी है। ये हमारा इनकमर है, पहले मैं आपको बताया, तो ये हम आर वाई बी में कनेक्ट कर देंगे। अब क्या है कि यहाँ से हमारा जो निकल के जाएगा ये MCB में जाएगा हमारा, जैसे ये भी है यहाँ तक जा रहा है MCB R Y B, तो ये हमारा थ्री पोल का MCB है। अब इसका इनकम MCB में के तो इनकमिंग आ गया। अब इसका आउट गोइंग क्या है कि आउट गोइंग को हमें लूप करना रहता है। कंसेप्ट ऑफ यहाँ पे आप समझिएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है, जो आउट गोइंग होता है, यहाँ से इनकमिंग के बाद से आउट गोइंग हमारा है, वो क्या है, वो लूप होता है सारे MCB में, क्योंकि और यही इंपॉर्टेंट होता है। हम लोग हर जगह सप्लाई कैसे देते हैं, लूप करके ही दिया जाता है। जैसे आप देख रहे होंगे अभी कि आप सब ये लूप है, एक दूसरे से लूप है। कैसे है, मतलब आर फेज जो है ये आर पे लूप है दूसरे MCB पे, और जो बी फेज है वो दूसरे पे लूप है, वाई जो है वाई पे लूप है। जैसे हम आप देखिए यहाँ पे ये आर आया, ठीक है, ये भी आर है, और जो आपको लास्ट में दिख रहा है वो भी आर है, ये वाई है तो ये भी वाई है, ये भी वाई है, ठीक है, बी है, यहाँ पे भी बी है, ठीक है। क्या है ना कि ये सब कुछ लूप हुआ है। और क्या है कि आप हमें न्यूट्रल जो देने का मेन रहता है, तो आप न्यूट्रल एक जगह से कहीं से भी उठा लीजिए। जैसे जैसे जै, हमारे पास एक ही न्यूट्रल पॉइंट हो, कहीं से भी हम MCB का न्यूट्रल पॉइंट चाहते हैं MCB से उठा सकते हैं। अगर डबल पोल है तो एक हमारा न्यूट्रल का रहता है, तो हम चाहे MCB से उठाना तो MCB से उठा सकते हैं, या चाहें तो आप हमारे पास यहाँ पे एक वो दिया हुआ है यहाँ पे न्यूट्रल लिंक, वहाँ से आप उठा सकते हैं। और यहाँ से सारे चीज़ों को कॉमन कर देंगे न्यूट्रल का, तो भी हमारे पास न्यूट्रल मिल जाएगा, तो हमें कोई परेशानी फिर ज़्यादा नहीं होने वाली है, ठीक है दोस्तों। तो अब हमारा ये ऊपर का MCB के ऊपर का कनेक्शन हो गया है। अब क्या करना है कि MCB के नीचे हिस्से से ला देना है हमें टर्मिनेशन पे, ठीक है, टर्मिनल पे ला देंगे तो यहाँ से हमारा क्या होता है कि जिसको सप्लाई देना चाहेंगे उसको सप्लाई हम यहाँ से दे सकते हैं। MCB का ये टर्मिनल्स दिया है, यहीं से दे सकते हैं। तो देख रहे हैं कि आप कितना आसान है, कोई ज़्यादा नहीं है इसमें दिमाग लगाने वाली बात, बस सिर्फ कंसेप्ट को अगर आप समझ जाएंगे तो किसी भी MLDB को आप आसानी से बना सकते हैं, या DP में, ये होम वायरिंग में भी यूज हुआ होता है जो सेम रहता है। ये आप लॉक है, आप इसको लॉक को लगा सकते हैं तो कोई टर्मिनल से इधर से उधर नहीं आया होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।